हेलो फ्रेंड्स माइने में जेबंजेन आज हम बात करेंगे कि आप कैसे किसी भी कंपनी की कोई भी जानकारी कैसे देख सकते हैं ओनलाइन इजिली वो भी B.A.C. इंडिया के उपर काफी लोग पूछते हैं कि हम शेर ओल्डिंग पैटर्न कैसे देखें फाइनेंशल रिजल्स जो आए उसका लेटर कैसे निकाले हैं और बोनस इशू अगर किया है तो उसकी जानकारी रेकॉर्ड डेट बाइबेक के बारे में तो यह सारी जानकारी आप इजिली B.A.C. इंडिया के उपर देख सकते हैं तो इसके उपर जाना है उसके बाद आपको क्लिक करना है और उसके अंदर आपको क्लिक करना है तो यहाँ पर सारी डीटेल्स आ जाएगी वो सारी कमपनी के बारे में यहाँ पर आप इजिली देख सकते हो जैसे Dish TV, DCM, Shriram या जो भी आज की डेट में चिनों ने भी update किया है इस website के उपर जैसे financial results या employee stock option तो किसी particular company का अगर आपको जानना है तो यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा enter security name यहाँ पे मान लिजे TCS का मैं डाल देता हूँ Tata Consultancy Services और आपको submit करना है तो इसके अंदर TCS की पूरी जानकार यह आजाएगी तो यह आप देख सकते हैं 17 अगस 2018 को उन्होंने क्या यहाँ पे डाला है एक announcement डाला है TCS positioned as leader and star performance in digital workplace services by average group और उससे पहले भी डाला है DBS bank and TCS win the Asian banker award उससे पहले भी अगर आप देखेंगे तो सारी जानकारी यहाँ पे है तो यहाँ पे इन्होंने buyback जो announcement किया था उसके बारे में भी है 7 अगस्ट को इन्होंने डाला था announcement under regulation 30 public announcement buyback of shares तो यहाँ पे इन्होंने record date डाला था तो देख सकते हैं fixes record date for buyback of equity shares तो यहाँ से आप easily देख सकते हैं record date जो है वो 18 अगस्ट का है उससे पहले भी अगर आप देख सकते हैं तो corporate action intimation of buyback तो इसके अंदर board of directors जो है company के promoters जो है वो भी हिस्सा ले सकते हैं वो भी यहाँ पे detail डाला है और जो voting करते हैं postal ballot waiting उसका result भी यहाँ पे update हो जाता है easily और अगर इस company के share holding pattern या financials देखना है तो वो भी यहाँ पे available है आप easily देख सकते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हैं easily काफी सारी press releases है और यहाँ पे dividend के बारे में भी दिया है fixes record date for interim dividend तो यहाँ पे पूरा details दिया जाता है कि कितना dividend मिलेगा यह letter यहाँ से download कर सकते हो PDF format के अंदर इसके अंदर share holding pattern भी दिया है share holding for the period ended 38th June 2018 तो काफी सारी चीज़े हैं यहाँ पे देख सकते हैं financial results भी आ गया है financial results for the quarter ended June 30th 2018 तो जो भी कुछ यह company के अंदर हो रही है वो सारी यहाँ पे update होता है तो आप easily जाकर कोई भी company का डाल सकते हैं और easily check कर सकते हैं भले वो rain industries हो quality limited हो JP associate हो सभी company का आपको उपर डाल देना है security name तो उस company की पूरी कुंडली पूरी details वहाँ पे आप easily देख सकते हो download कर सकते हो आप easily PDF तो यही आज बताना था क्योंकि काफी लोगों की query थी कि आप कहाँ पे देखते हो कैसे देखते हो तो यह चीज आपके लिए काफी helpful रह सकती है long term के इसाब से और आप easily देख सकते हो क्या चल रहा है company के अंदर तो आज इतना ही बताना था और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो like करेगा और हमारे channel को subscribe जरूर करेगा ताकि ऐसे important updates अब तक हम पहुचाते रहें चलिए thank you